आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके लिए ग्रेड कार्ड के स्टेटस के बारे में और साथ ही साथ बात करेंगे CONVOCATION के बारे में। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके ग्रेड कार्ड के स्टेटस के बारे में, क्योंकि ग्रेड कार्ड का स्टेटस जब हम खोलते हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट, वैसे अभी अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं और आपने जून 2024 का एग्ज़ाम दिया है तो आप ग्रेड कार्ड अगर खोलने की कोशिश कर रहे होंगे तो ग्रेड कार्ड में आपका कुछ भी नज़र वहाँ पर नहीं आ रहा होगा, क्योंकि ग्रेड कार्ड आपका नज़र आने के लिए सबसे पहले कम से कम या तो असाइनमेंट, किसी एक सब्जेक्ट का असाइनमेंट का result आपका आ जाए या किसी एक सब्जेक्ट का आपका theory exam का result आ जाए, तभी आपका जो ग्रेड कार्ड है वो खुलना शुरू होता है। तो अगर आपका किसी एक सब्जेक्ट का असाइनमेंट या फिर ग्रेड कार्ड का result नहीं आया है तो आपके लिए अभी ग्रेड कार्ड खुल नहीं रहा होगा। लेकिन जैसे ही जून 2024 का result आना शुरू होगा और काफ़ी सारे स्टूडेंट का आ जाएगा तो आपका ग्रेड कार्ड ओपन हो जाएगा। ग्रेड कार्ड में नॉट कंप्लीटेड आप देखेंगे तो स्टेटस जो होता है उसमें कंप्लीटेड या फिर नॉट कंप्लीटेड लिखा हुआ आता है। कंप्लीटेड कब लिखा हुआ आता है और नॉट कंप्लीटेड कब लिखा हुआ आता है, अगर हम उसके बारे में बात करें तो जब आपका असाइनमेंट और जो theory exam है किसी सब्जेक्ट का, उसमें दोनों में आप पास हो जाते हैं सेपरेटली, मैं बता दूं सेपरेटली आपको पास होना होता है, तो दोनों में जब आप सेपरेटली पास हो जाते हैं तब उसके आगे कंप्लीटेड लिखा हुआ आता है। अगर ऐसा है कि आपने असाइनमेंट पास किया लेकिन ग्रेड कार्ड में theory exam पास नहीं किया तो उस सब्जेक्ट के आगे नॉट कंप्लीटेड लिखा हुआ आएगा। या फिर आपने theory exam पास किया, असाइनमेंट को पास नहीं किया, तब भी नॉट कंप्लीटेड लिखा हुआ आएगा। अगर आप किसी सब्जेक्ट में फेल भी हो जाते हैं तो तब भी उस सब्जेक्ट के आगे नॉट कंप्लीटेड ही लिखा हुआ आता है। तो अगर आपको किसी सब्जेक्ट को कंप्लीट करना है, उसके स्टेटस को कंप्लीटेड लिखवाना है, तो आपको असाइनमेंट देने होंगे और theory exam देने होंगे और दोनों में ही पास होना होगा, तब उस सब्जेक्ट के आगे कंप्लीटेड लिखा हुआ आएगा। उसी तरीके से अगर जितने भी सब्जेक्ट आपने लिए हैं, चाहे वो प्रैक्टिकल का है, प्रोजेक्ट का है या फिर theory exam का है, सभी सब्जेक्ट के आगे जब कंप्लीटेड लिखा हुआ आना शुरू हो जाता है तो तब आपका कोर्स कंप्लीट माना जाता है, जो कि 2 साल या 3 साल जितना भी आपका कोर्स होगा उसको आपको कंप्लीट करना पड़ता है। उसके बाद अगर हम बात करें CONVOCATION की, तो 38th convocation जो है, अभी तक 37th convocation हुआ था। 37th convocation आपका फरवरी 2024 में कंडक्ट करवाया गया था। तो आपका जो 38th convocation, जिसमें December 2023 में जिनका कोर्स कंप्लीट हुआ है वो स्टूडेंट, और जिनका जून 2024 में कोर्स कंप्लीट होगा वो स्टूडेंट 38th convocation को भर पाएंगे। और 38th convocation का जो फॉर्म का लिंक है, जो कि सारे स्टूडेंट जानना चाहते हैं, वो या तो जुलाई के एंड में या फिर अगस्त में आपके लिए रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो जुलाई के एंड से आपका जो CONVOCATION का फॉर्म है वो ऑनलाइन रिलीज़ कर दिया जाता है। उसके बाद आपको 4 से 5 महीने का पूरा समय मिलेगा कि आप CONVOCATION का फॉर्म भर पाएँ। आपके लिए जो CONVOCATION आयोजित किया जाएगा आपके लिए जो 38th convocation conduct किया जाएगा वो मार्च 2025 के फर्स्ट वीक में कंडक्ट किया जा सकता है। तो आपका मार्च 2025 में आपको degree diploma certificate IGNOU की तरफ से भेज दिया जाएगा। आपके पास ऑप्शन होता है कि चाहे तो आप CONVOCATION के दिन ही अपने degree diploma को ले लीजिए, या फिर आप चूज़ कर सकते हैं जो CONVOCATION का फॉर्म होता है उसमें कि आपको CONVOCATION ATTEND नहीं करना, आपके घर में स्पीड पोस्ट के जरिए आपके degree diploma certificate दे दिया जाए। जो certificate वाले स्टूडेंट होते हैं उनके लिए ऑप्शन नहीं होता, उनकी जो degree, उनका जो certificate होता है वो उनको घर पर ही दिया जाता है, यानी कि certificate वाले स्टूडेंट्स को CONVOCATION में नहीं बुलाया जाता। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए।